हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? CRAFT STUDY पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ITI के exam के बारे में, जो डीजीटी का नोटिस आया है उसके बारे में हम आपको कुछ बताएंगे। तो दोस्तों, ये डीजीटी का नोटिस आया हुआ है, डीजीटी की साइट पे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, हम इसके बारे में बताएंगे क्या डीजीटी का क्या नोटिस आया है उसके बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखें। जब वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, अकेडमिक कैलेंडर 2020-21 में जो डीजी ने, डीजीटी ने कहा है कि most the institute had already complete 60 से 70% जो कोर्स है वो कंप्लीट हो चुका है। सारी ITI और ITI के अंदर जो है 19-20 का जो हमारा प्रोसेस है उसका सत्तर, साठ से 70% course complete हो चुका है। तो बाकी का जो बचा हुआ कोर्स है तो वो हमारा 31 मई 2020 तक हमें कंप्लीट कर, करा देना है। कैसे कंप्लीट करना है, ये टीचिंग थ्रू भारत स्किल जो वेबसाइट है, जो मैंने एक वीडियो में, पिछली वीडियो में आपको बताया था, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा। Online learning, distance learning, social media जैसे व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह, या ईमेल से, या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जैसे जूम ऐप है जिसकी भी वीडियो हमने आपको बताई हुई है। तो इसके ज़रिए से हम 31 मई तक हमें बाकी का course complete करना है। और बाकी आगे, आगे क्या क्या है, और बाकी जो वर्क है, जो प्रोजेक्ट वर्क है, और जो हमारा सिलेबस है, इंटरनेट असाइनमेंट है, इंटरनल असाइनमेंट है और असाइनमेंट प्लेसमेंट ड्राइव है, ये सारी चीज़ें हमें इकत-, इकत-, 1 जून से 31 जुलाई के बीच में कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद में जब exam kab होगा, ITI का exam हमारा 16 जुलाई से 31 जुलाई के बीच में होगा। दोस्तों, 16 जुलाई से 31 जुलाई के बीच में होगा। ये आपका बढ़ भी सकता है, ऐसा कुछ कह नहीं सकते, कंफर्म मतलब 100% श्योर होके आप नहीं कर सकते, क्योंकि डीजीटी की जो, अ, आपकी टाइम टेबल आता है वो कई बार चेंज होता है। तो इस चक्कर से हम कंफर्म नहीं कह सकते कि आपका 16 जुलाई से 31 जुलाई के बीच में exam हो जाएगा। जो आपका डीजीटी ने जो नोटिस दिया है, अ, रिजल्ट का, वो 14 अगस्त तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो उसके बाद अगला सेशन कब शुरू होगा, बहुत सारे फ्रेंड्स का पूछते हैं कि अगला सेशन कब शुरू होगा, यानी कि ITI में अगली बार exam kab होंगे। तो हमारा जो अकेडमिक सेशन 2021 और 22 का है तो वो हमारा कुछ इस तरीके से है। अ, एडमिशन प्रोसेस है जो वो हमारा 1 अगस्त से इकत-, 31 अगस्त के बीच में हो जाएगा, यानी कि फर्स्ट सेकेंड ईयर के ट्रेनिंग है वो 1 अगस्त 2020 से हो जा, हो जाएगा। अ, क्लासेस शुरू हो जाएंगे और फ्रेश बैच है जो फर्स्ट ईयर का वो 1 सितंबर से चालू होगा। उसके बाद में exam कंडक्ट kab होगा, 1 जून, अ, से 15 जून के बीच में होगा 2021 में। और जो हमारा नेक्स्ट एकेडमिक सेक्शन है वो 2 अगस्त 2021 से शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों, ये डीजीटी का नोटिस था जो हमने आपको बताया। उसके बाद में नीचे आपको social distancing and safety term के बारे में बताया गया है, सभी के लिए जो फॉलो करना है उनके लिए क्लासरूम में किस तरीके से ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। आप डीजीटी की वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। ये हमने आपको जो भी इन्फॉर्मेशन दी है। तो वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में आके ज़रूर बताएं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।